हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आगे आपका होस्ट एंड दोस्त मुकेश सैनी। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम नए वीडियो लगाएँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। आज के सेशन की शुरुआत करते हैं मोटिवेशनल कोट से। आज का मोटिवेशनल कोट है, बहुत शानदार बात लिखी है, उपवास करें खाने का नहीं, गंदी सोच, गंदी नीयत और गंदे विचारों का। अगर आपकी सोच गंदी है, अगर आपकी नीयत गंदी और आपके विचार गंदे हैं तो आप कोई भी काम पूरे मन से नहीं कर सकते, ना आपका पढ़ाई में कभी मन लग सकता है। अपने विचारों को साफ रखें, अच्छे रखें, तभी आप पढ़ाई पूरी मेहनत से कर पाओगे। चलिए इसी अच्छी सी सोच के साथ आज का सेशन शुरू करते हैं। कल आपके लिए होमवर्क में मैंने तीन क्वेश्चन दिए थे कि जब पासे को दो बार फेंका जाता है तो इन तीनों क्वेश्चन में मैंने आपको करने के करने के लिए दिया था कि इनकी प्रायिकता आपको निकालनी है। पहला सवाल था प्राप्त संख्याओं का योग बारह हो, दूसरा था कि योग है पाँच का गुणज हो, और तीसरा था संख्याओं का योग अधिक से अधिक चार हो। उम्मीद आपने किए होंगे। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। पहला सवाल, संख्याओं का योग बारह हो तो घटना को अपन ने नाम दिया ए। संभावित परिणाम देखते हैं इस घटना के। घटना ए के संभावित परिणाम क्या क्या हो सकते हैं, मतलब बारह योग कौन से कौन से परिणाम का होता है। तो परिणाम एक बार देखें अपन ने। अब आप इनमें से देखें तो कौन से परिणाम ऐसे हैं जिनका योग बारह हो रहा है। देखो, वैसे इस टेबल की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि आपको याद हो तो मैंने बताया था कि सबसे पहला जो परिणाम है उसका योग दो होता है और सबसे लास्ट वाले का है जो बारह होता है। मतलब ये कि पूरी टेबल में सिर्फ एक ही परिणाम है जिसका योग बारह होगा, और वो कौन सा परिणाम है? सबसे लास्ट छः छः वाला, सिर्फ इसका योग बारह होगा, बाकी ऐसा कोई परिणाम नहीं है जिसका योग बारह हो रहा हो। तो हमारे पास सिर्फ परिणाम एक ही है, परिणामों की संख्या एक हो जाएगी, और वो कौन सा है? छः छः। एक ही परिणाम हुआ तो प्रायिकता कितनी हो जाएगी? दो बार उछालें तो कुल परिणाम कितने बने थे? थर्टी सिक्स, तो प्रायिकता हो जाएगी एक बटे में छत्तीस। ऐसे ही करके दूसरा सवाल है, सवाल नंबर दो दिया हुआ है कि संख्याओं का योग पाँच का गुणज हो तो घटना को नाम दिया बी, और सब पहले तो संख्याओं का योग करवाना है, और जो आपका आंसर आ रहा है वो पाँच के पहाड़े में आ रहा है कि नहीं आ रहा, आपको ये चेक करना है। अगर आ रहा है तो आपको वो शामिल करना, नहीं आ रहा तो छोड़ देना है। पहले तो संख्याओं का योग करवाओ, उसके बाद ये देखना है कि वो पाँच के पहाड़े में आ रही है कि नहीं आ रही है। पाँच का गुणज होने का मतलब ये हुआ। तो ये जो लिखे हुए परिणाम, इसमें कौन कौन सी ऐसी है जिनका योग पाँच है और पाँच का गुणज भी हो जाए वो योग, तो देखते हैं। पाँच योग कहाँ से होना शुरू हो रहा है? एक एक का नहीं हो रहा है, दो दो का भी नहीं, यहाँ से सबसे पहला परिणाम आ रहा है चार एक पाँच, ठीक है। जोड़ने पर पाँच आया तो पाँच तो पाँच के पहाड़े में आना ही है। फिर पाँच एक छः हो रहा, नहीं होगा। एक छः ये भी नहीं होगा। दो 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 तीन, ये वाला परिणाम दो तीन पाँच हो रहा है तो पाँच के पहाड़े में आ जाएगा। इसके अलावा आगे देखें, तीन दो, ये वाला परिणाम, और उस लाइन में कोई है तो देख ले भाई। उसके बाद में चार एक, ये वाला परिणाम। इसके बाद में इस लाइन में कोई है तो देखें, हाँ एक और परिणाम मिल जाएगा आपको, छः चार दस होता है, पर छः और चार तो दस हो रहा है, पर योग तो अपन को पाँच ही करवाना है। ऐसा कोई और परिणाम है तो वो भी देखें। संख्याओं का योग पाँच और ऐसा कोई परिणाम बाद में आपको नहीं मिल रहा है क्योंकि सबका योग पाँच से ज़्यादा ही हो रहा है। तो परिणाम कितने मिले? चार। भाई परिणामों की संख्या कितनी हो गई? चार। अब तक अपन को चार परिणाम मिले थे। कौन कौन से परिणाम थे? यही वो चार परिणाम थे। पर संख्याओं का योग पाँच का गुणज हो, ये चेक करना है। संख्याओं का योग पाँच का गुणज हो तो संख्याओं को आगे भी अपन को जोड़ के देखना पड़ेगा, क्योंकि संख्याओं का योग पाँच हो ऐसा नहीं बोला है सवाल में। संख्याओं का योग पाँच का गुणज हो मतलब वो पाँच के पहाड़े में आनी चाहिए, ऐसी संख्या आपका आंसर आ रहा हो तो देखना पड़ेगा आगे हमें। एक ये संख्या मिल रही है छः चार दस हो रहा योग, हाँ दस भी तो आएगा पाँच के पहाड़े में। इसके अलावा पाँच पाँच ये भी तो आ रहा है, जोड़ेंगे तो दस ये भी आएगा। उसके बाद में ये छः चार ये भी आ रहा है। तो टोटल हमारे पास सात परिणाम हुए। इस तरह से हम लिख सकते हैं कि ये सात परिणाम है। सवाल ये बोल रहा था कि संख्याओं का योग पाँच का गुणज हो। अपन ने पहले देखा कि संख्याओं का योग पाँच हो, जबकि क्वेश्चन ये है संख्याओं का योग पाँच का गुणज हो। संख्या का योग जो करवा रहे हैं वो पाँच के पहाड़े में आना चाहिए। तो ठीक है, सात परिणाम आए, प्रायिकता कितनी हो जाएगी? सात बटे छत्तीस। तीसरा क्वेश्चन क्या था? तीसरा क्वेश्चन था संख्याओं का योग अधिक से अधिक चार हो। कि संख्याओं का योग हो कितना सकता है वैसे? पासे को जब दो बार उछाले तो। जब पासे को दो बार उछाले तो संख्याओं का योग मैंने बोला दो से लगाकर बारह तक कोई भी संख्या हो सकती है, मतलब दो, तीन, चार, पाँच, इस तरह से बारह तक। अब क्या बोला है? अधिक से अधिक वर्ड आया, अधिक से अधिक, और अपन ये तीसरी बार कर रहे हैं। जब वर्ड आया अधिक से अधिक तो अपन क्या करते हैं, उल्टा करते हैं, मतलब कम वाली संख्याओं को शामिल भी कर कर लेते हैं, और जब कम से कम दिया हो तो अपन अधिक वाली चीज़ों को शामिल करते हैं। तो अभी है कि अधिक से अधिक चार, तो देखो ये चार तो आपको लेना ही पड़ेगा, मतलब जहाँ पर संख्याओं का योग चार हो रहा है वो शामिल करो। उसके बाद अधिक से अधिक बोला है तो मतलब जहाँ तीन हो रहा है योग वो भी शामिल करो, जहाँ दो हो रहा है योग वो भी शामिल करो। ठीक है, अधिक से अधिक बोलने का मतलब ये हुआ। तो ऐसे कितने परिणाम है वो देखते हैं। जहाँ योग दो हो रहा है वो भी लेना है, जहाँ योग तीन हो रहा है वो भी लेना है, जहाँ योग चार हो रहा है वो भी शामिल करना पड़ेगा। तो देखो दो हो रहा है, दो कहाँ कहाँ पर हो रहा है? सबसे पहला ये दो हो रहा है, यहाँ पर तीन हो रहा है, यहाँ चार हो रहा है। आगे देखो ज़्यादा ही हो रहा है, नीचे वाली लाइन में आओ, यहाँ तीन हो रहा है, यहाँ चार हो रहा है, फिर आगे जो भी है उनका सबका चार से ज़्यादा ही है योग, फिर ये भी है एक, आगे बाकी सबका ज़्यादा है, बाकी नीचे ऐसा कोई परिणाम नहीं है जिसका योग चार हो या तीन हो या फिर दो हो। तो हमारे पास टोटल ये जो परिणाम मिल रहे तो ये हमने लिखे हुए यहाँ पर टोटल परिणाम मिल रहे हैं छः। प्रायिकता कितनी हो जाएगी? छः बटे छत्तीस, छः से कट करोगे एक बटे छः। एक सवाल बाकी रह गया था, जब पासे को एक बार फेंका जाए। एक सवाल और है, ये एक बार आप ये सवाल भी देख लें। सवाल है क्या कि जब अपन पासे को एक बार फेंकें तो प्रायिकता क्या होगी कि संख्या चार या चार से अधिक आए। पासे को सिर्फ एक ही बार फेंक रहे हैं, सवाल समझ लेना, पासे को इस बार दो बार नहीं फेंका जा रहा है, एक ही बार फेंक रहे हैं। और प्रायिकता किसकी ज्ञात करनी है? संख्या चार या चार से ज़्यादा हो, इसकी प्रायिकता हमें निकालनी है। तो देखें जब अपन एक बार फेंकते हैं पासे को तो यही परिणाम बनते हैं, छत्तीस तो तब बनते हैं ना जब अपन दो बार फेंकते हैं। अपन ने पासे को एक ही बार फेंका तो ये परिणाम बने। अब सवाल है कि संख्या या तो चार हो या चार से कोई ज़्यादा हो, तो चार चार भी हो सकता है, पाँच ये चार से ज़्यादा तो ये भी है, छः ये भी चार से ज़्यादा तो ये भी शामिल करना पड़ेगा। अगर सवाल ये होता सिर्फ इतना ही कि चार से अधिक हो, सवाल अगर इतना ही होता कि चार से अधिक हो, ये वाली लाइन नहीं होती।
तो चार से अधिक में सिर्फ पाँच और छः ही शामिल करते हैं। लेकिन सवाल ये बोल रहा है कि चार भी हो और चार से अधिक भी हो तो तीन परिणाम बनेंगे। घटना को नाम दे देना और तीन परिणाम बनाए, चार पाँच छः, प्रायिकता हो जाएगी तीन बटे छः, क्योंकि छः ही परिणाम बने और एक बटे दो कट करोगे तो। इतना क्लियर हुआ। आज अपन शुरू करने वाले थे नया टॉपिक ताश। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी बनते हैं इससे, एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। अब देखें अपन एक एक चीज़ समझते जाते हैं आराम से। सबसे पहले सबको पता है, सबने खेली है, जिसने नहीं खेली है उसने देखी ज़रूर है। तो मतलब ताश का पता सबको है, कितने पत्ते होते हैं, कौन से उसमें कलर होते हैं, वो सब भी। तो पहली चीज़ देखें, अगर आपसे पूछा जाए कि ताश में टोटल कितने पत्ते होते हैं, तो ताश में टोटल बावन पत्ते होते हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि ताश में कलर कितने होते हैं, ताश में रंग कितने होते हैं, अगर आपको ये पूछा जाए तो जवाब एक बार सोच कर देखें तो क्या होना चाहिए कि ताश में रंग कितने होते हैं। शायद आपने सोचा होगा कि ताश में चार रंग होते हैं, लेकिन नहीं, ताश में चार रंग नहीं, ताश में सिर्फ दो ही रंग होते हैं। कौन कौन से? एक तो सिर्फ लाल रंग होता है और एक काला रंग होता है। ये दो रंग होते हैं ताश में। इसके बाद अपन देखते हैं कि हाँ, अपन ने देखा ताश में बावन पत्ते होते हैं, दो रंग होते हैं उसमें। दो रंग कौन कौन से? एक लाल रंग होता है और एक काला रंग होता है। ये अपन ने पढ़ा। लाल रंग के अगर आपको पूछा जाए कि कितने पत्ते होते हैं, लाल रंग के 26 पत्ते होते हैं। काले रंग के कितने पत्ते होते हैं? 26 पत्ते होते हैं। ये 26 ही मिलाकर क्या बन जाता है? बावन बन जाता है, ठीक है। इतना करने के बाद ये मैंने जो लिखा हुआ है वो भी आप देख ले। ताश के बावन पत्ते हैं, दो रंग होते हैं, कौन कौन सा? लाल और काला। इसके समूह चार होते हैं। जो आपने शुरुआत में सोचा था कि रंग चार है, नहीं, रंग तो दो ही हैं, समूह चार होते हैं। अब समूह होते कौन कौन से हैं, समूह होते कौन कौन से हैं वो भी देख ले। सबसे पहला समूह जिसे अपन पान बोलते हैं, दूसरा जिसे अपन ईंट बोलते हैं, तीसरा हुक्म और चौथा चिड़ी। ये वाले कलर है, ये उसमें समूह होते हैं। देखो पान और ईंट ये दोनों लाल रंग के होते हैं और हुक्म और चिड़ी ये दोनों काले रंग के होते हैं। रंग दो ही हुए, समूह चार हुए हैं। लाल रंग के 26 पत्ते होते हैं, लाल रंग के 26 पत्ते होते हैं और काले रंग के भी 26 पत्ते होते हैं। अगर आपको ये पूछा जाए कि पान के कितने पत्ते हैं तो पान के तेरह पत्ते, ईंट के तेरह, तेरह और तेरह मिलाकर हो गए छब्बीस। ऐसे ही हुक्म के भी तेरह पत्ते और चिड़ी चिड़ी के तेरह पत्ते मिलाकर हो गए छब्बीस। इस तरह से आप ये भी देख सकते हो इसमें से कौन कौन सा तो लाल पान का है, कौन सा हुक्म है, कौन सा ईंट और कौन सा चिड़ी। तो सब अच्छे से जानते हैं वैसे। ये वाला है वो पान, इसे अपन बोलते हैं पान। ये वाला है वो चिड़ी, ये वाला है वो हुक्म और ये वाला है वो ईंट। यही कलर है, यही है ना समूह। तो देखो आप देख सकते हो इसमें कि इसमें कितने कलर हैं, इसमें कितने कलर दिख रहे हैं आपको। कलर तो इसमें दो ही दिख रहे हैं ना, कलर तो इसमें एक तो ये और एक ये, दो ही तो दिख, एक तो लाल रंग दिख रहा है और एक काला रंग दिख रहा है, तो रंग तो दो ही हुए, समूह चार होते हैं। समूह चार होते कौन कौन से हैं वो भी आपने समझ लिए। लाल, ईंट, चिड़ी, हुक्म। और प्रत्येक समूह में तेरह तेरह पत्ते होते हैं, मतलब पान के तेरह और ईंट के तेरह मिलकर छब्बीस हो गए लाल रंग के पत्ते। ऐसे ही हुक्म के तेरह और चिड़ी के तेरह पत्ते मिलकर हो गए काले रंग के छब्बीस पत्ते। प्रत्येक समूह में प्रत्येक समूह में जो तेरह पत्ते हैं वो कौन कौन से होते हैं, तेरह पत्ते कौन कौन से होते हैं, उसमें एक इक्का होता है, एक बादशाह होता है, एक बेगम, एक गुलाम। उसके बाद दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक, इस तरह से मिला के इक्का, एक, दो, तीन, चार, चार ये और नौ ये पत्ते मिलाकर हो जाते हैं तेरह। और ये प्रत्येक में होते हैं, मतलब सभी कलर के पत्तों में ये तेरह पत्ते ही होंगे, इस तरह से मिला के होंगे। जितने भी समूह है उनमें सब में ये तेरह पत्ते होंगे और सब में एक इक्का होगा, एक बादशाह, एक बेगम, एक गुलाम, फिर आगे दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, ऐसे लिखे हुए पत्ते होते हैं। ठीक है। सातवां पॉइंट क्या है कि ताश के पत्तों में बादशाह, बेगम और गुलाम सिर्फ ये तीन ही पत्ते ऐसे हैं जिन पर चित्र बना हुआ होता है। तो देखो पान के पास भी ऐसे तीन पत्ते हैं, ईंट के पास भी ऐसे तीन पत्ते हैं और चिड़ी के पास भी ऐसे तीन पत्ते हैं और हुक्म के पास भी ऐसे तीन पत्ते हैं। टोटल मिला के बारह पत्ते ऐसे होते हैं जिन पर चित्र बना हुआ होता है। भी कहने का मतलब ये है कि बादशाह, बेगम और गुलाम इन पर चित्र बना हुआ होता है इनका। तो वो तो एक समूह में तीन है तो समूह तो हमारे पास चार है ना तो टोटल मिला के बारह पत्ते ऐसे होते हैं जिन पर चित्र बना हुआ होता है। इतना क्लियर होने के बाद आगे देखें, ये मैंने ताश के फ़ोटो लगाए हुए हैं तो आप समझ सकते हो इससे भी। इसमें देखो, ये वाला चिड़ी, ये हुक्म, ये लाल और ये ईंट है। इसमें तेरह पत्ते कौन कौन से हैं? ये सबसे पहले वाला इक्का है और वो ये वाला जो के लिखा हुआ है सबसे लास्ट पत्ता है ये ये वाला बादशाह, ये बेगम और ये गुलाम। उसके बाद में दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, टोटल मिला के तेरह पत्ते हो रहे हैं। नीचे भी तेरह पत्ते, नीचे भी लाल के पान के भी तेरह पत्ते और ईंट के भी तेरह पत्ते, टोटल मिला के बावन पत्ते हो रहे हैं। और आपको यहाँ पर भी दिख रहा है कि बारह पत्ते ही ऐसे हैं जिन पर चित्र बना हुआ है। इसमें अगर आपको पूछा जाए कि पूरी ताश में इक्के कितने होते हैं तो देखो एक इक्का इसमें है, एक इसमें, एक इसमें और एक इसमें, टोटल मिला के चार इक्के होते हैं। अगर आपको पूछा जाए कि काले रंग के कितने इक्के होते हैं तो काले रंग के सिर्फ दो ही इक्के होते हैं। हुक्म भी तो काला है, चिड़ी भी तो काला है। लाल रंग के कितने होते हैं? दो इक्के होते हैं। लेकिन अगर आपको ये पूछ लिया जाए कि हुक्म के कितने इक्के होते हैं ताश में, तो हुक्म का सिर्फ एक ही का होता है। पर्टिकुलर किसी एक समूह का नाम बोल दे तो एक ही पत्ता होगा, रंग बोले तो दो दो होगा, जो भी होगा। ठीक है, इतना समझ में आया होगा। अगर आपको पूरे video में से अगर पाँच परसेंट भी अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप video देखते जाइए, और क्योंकि अभी ये सब चीज़ें आपके लिए नहीं होगी, जो जी जितना भी अपन पढ़ रहे हैं, जो भी अपन पढ़ रहे हैं, ये सब आपके लिए नया है। पर जब अपन रोज़ रोज़ यही पढ़ेंगे तब ये नया नहीं रहेगा। तो अगर पूरे video में से आपको दो परसेंट या पाँच परसेंट भी समझ में आता है तो video को कंटिन्यू देखते जाइए। ये जब वर्ड ये रिपीट होने लग जाएंगे तब आपको पूरा हंड्रेड परसेंट समझ में आने लग जाएगा। इसके बाद अपन इसके जो भी आ, सवाल बन, बनने वाले हैं वो सवाल अपन नेक्स्ट video में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।